नमस्कार, आज हम सीखने वाले हैं excel ki file को gmail से कैसे भेजते हैं। देखिए, जब आप excel पे काम करेंगे तो आपको इस फाइल को ईमेल के ज़रिए किसी को भेजना भी पड़ सकता है। अगर आपको नहीं पता है कि excel ki file को ईमेल से कैसे दूसरे व्यक्ति को भेजा जाता है तो ये वीडियो पूरा ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपको excel की उस फाइल को ओपन कर लेना है जिसे आप ईमेल के ज़रिए किसी दूसरे व्यक्ति को भेजना चाहते हैं। अगर आपने excel की नई फाइल बनाई है, जैसे कि ये फाइल जो है मैंने बिल्कुल नई बनाई है और इसी फाइल को मुझे gmail के ज़रिए किसी दूसरे व्यक्ति को ईमेल करना है, तो उस कंडीशन में सबसे पहले हम इस फाइल को सेव कर लेंगे। सेव करने के लिए आप ऑफिस बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेव पर क्लिक करेंगे। मैंने इसे पहले से ही सेव कर लिया है तो हम सेव एज पर क्लिक करके दूसरी लोकेशन पर इसे सेव कर लेते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर जो है डेस्कटॉप पर सेव कर लेते हैं और फाइल का नाम दे देते हैं। मैं जो है फाइल का नाम ट्रिपल एच दे देता हूँ, ठीक है। आप जो भी देना चाहते हैं दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। excel वर्कबुक में ही हम लोग सेव करेंगे क्योंकि हमें excel ki file को ही भेजना है। इसके बाद जो है सेव पर क्लिक कर देंगे तो ये फाइल जो है हमारी डेस्कटॉप पर सेव हो जाएगी। अब हमें इस फाइल का कोई काम नहीं है, हम यहाँ से बाहर आ जाएंगे। हमने जो excel ki file सेव की है वो ये वाली है, आप इसे देख सकते हैं, ट्रिपल एच के नाम से हमने सेव की थी। मैं आपको ओपन भी करके दिखा देता हूँ, देख सकते हो बिल्कुल वही फाइल है, ठीक है। इसी फाइल को जो है हमें भेजना है। अगर आपने excel की पहले से ही कोई फाइल सेव करके रखी है तो भी आप सेम इसी तरह से भेजेंगे और नई excel ki file बनाए हैं तो उसको आप सेव कर लीजिएगा जैसे मैंने बताया है। इसके बाद जो है आपको अपने कंप्यूटर लैपटॉप में Internet को कनेक्ट करा लेना है। इसके बाद जो है आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है, जैसे कि मैं गूगल का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। अब इसके अंदर जो है आपको टाइप करना है gmail, ठीक है, gmail लिख करके सर्च करना है। इसके बाद जो है आपके सामने mail dot Google dot com की वेबसाइट मिलेगी gmail की, आपको जो है इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप जो है अपने gmail में लॉगिन हो जाएंगे इस तरीके से। अगर आपके सामने ऐसा इंटरफेस नहीं दिख रहा है तो यहाँ पर आपको लॉगिन का बटन दिखाई देगा, आपको यहाँ पर क्लिक करके अपना ईमेल डाल करके और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर जो है आपको एक मेल भेजना है। मेल भेजने के लिए आपको यहाँ पर कंपोज, ये जो लिखा हुआ है कंपोज पर क्लिक करना है। कंपोज पर क्लिक करते ही आपके सामने एक मेल को टाइप करने का ऑप्शन आ जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब आपको जो है टू की जगह पर उस व्यक्ति का ईमेल आईडी डालना है जिसे आप जो है ये excel ki file भेजना चाहते हो। जी हाँ दोस्तों, जिसको भी आप मेल करना चाहते हैं उसकी ईमेल आईडी आपको पता होनी चाहिए, तभी जो है आप उसको भेज पाएंगे। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर कोई भी एक ईमेल आईडी डाल देते हैं। मैंने जो है यहाँ पर एक ईमेल आईडी टाइप कर दी है।
जैसे ही आप कोई भी ईमेल आईडी डालेंगे तो वहाँ पर सजेशन आ जाएगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो वो ईमेल आईडी यहाँ पर आ जाएगी। आप एक साथ अगर इस फाइल को बहुत सारे लोगों को शेयर करना चाहते हैं तो आप और भी व्यक्तियों की यहाँ पर ईमेल आईडी डाल सकते हैं। एक ही बार में इन सभी के पास जो है ये excel ki file पहुंच जाएगी। फिलहाल हमें एक ही लोग को भेजना है, उसकी ईमेल आईडी हमने यहाँ पर डाल दी है। सब्जेक्ट में आप कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि अगर इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है तो आप यहाँ पर जो है इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट लिख देंगे, या फिर जो भी लिखना चाहो आप लिख सकते हो। नीचे जो है आपको एक बड़ा सा और भी खाली जगह मिल जाती है जिसमें आप अपना मैसेज टाइप कर सकते हो, जो भी मैसेज वगैरह भेजना चाहो। फिलहाल हमें मैसेज नहीं भेजना है, हमें तो excel ki file भेजनी है। उसके लिए जो है हमको यहाँ पर एक अटैच फाइल का ऑप्शन मिलेगा। हमको क्या काम करना है, अटैच फाइल पर ही क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपने जिस लोकेशन पर excel ki file रखी है उसी लोकेशन से उस फाइल को ओपन करना है। तो हमने डेस्कटॉप पर रखी थी एच एच के नाम से, तो ये देखिए ट्रिपल एच के नाम से ये फाइल हमें मिल गई है। हम इसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे, वो फाइल जो है यहाँ पर अपलोड होगी। अभी आप देख सकते हो अपलोड हो रही है, और जैसे ही ये फाइल अपलोड हो जाती है तो वो जो है यहाँ पर दिखने लगेगी, वो फाइल अटैच हो चुकी है। ठीक है, अब आपको कुछ नहीं करना है, बस सेंड पर क्लिक कर देना है। सेंड पर क्लिक करते ही ये देखिए मैसेज सेंड का जो ऑप्शन है वो आपको मिल जाएगा। अब आप देख सकते हो मैसेज सेंड हो चुका है, यानी आपने ईमेल भेज दिया है। जिस भी व्यक्ति को आपने ये फाइल भेजी है उसके पास ये फाइल जो है पहुंच चुकी है। अगर आप अपनी तरफ से कंफर्म करना चाहते हैं कि फ़ाइल गई है कि नहीं, तो आप सेंट, ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेंट वाला बटन, इस पर क्लिक करेंगे। जितने भी लोगों को आपने भेजा होगा सभी का यहाँ पर दिखाई देगा। अभी आप देखेंगे हमने यहाँ पर जो है इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट नाम से एक excel ki file ये वाली भेजी है और ये फाइल जो है इस व्यक्ति को पहुँच चुकी है। इसी तरह से आप और भी excel ki file, MS word की फ़ाइल, कोई भी फाइल को जो है आप ईमेल के ज़रिए दूसरों को भेज सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को LIKE, SHARE, SUBSCRIBE करिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।